नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। पहले कर्नाटक और फिर तमिलनाडु, इन दोनों राज्यों ने फैक्ट्रीज एक्ट 1948 में संशोधन किया। अब इस नए संशोधन के बाद किसी भी फैक्ट्री में काम करने वाले एक मजदूर या मजदूरों की अगर हम बात करें तो उनके काम करने की अवधि प्रत्येक दिन आठ घंटे से बढ़ाकर बारह घंटे कर दी गई है। लेकिन यहाँ पर यह बात ध्यान रखने की है कि यह बारह घंटे की जो अवधि की गई है वह अड़तालीस घंटे की साप्ताहिक जो एक श्रमिक की अवधि है काम करने की, उसमें बदलाव नहीं करता है। इसका मतलब यहाँ पर यह है कि संशोधन से पहले एक फैक्ट्री में जो एक मजदूर काम करता था उसके काम करने की अवधि थी आठ घंटे की, और जो काम करने के दिन थे सप्ताह में वो सात में से छः दिन थे। तो कुल कितने घंटे हो गए? अड़तालीस घंटे। और यह जो नया संशोधन किया गया है जिसके अंतर्गत अब काम करने की जो अवधि है वह कितनी है? बारह घंटे प्रतिदिन। तो यहाँ पर सप्ताह के सात दिन में से चार दिन काम करना है, मतलब अड़तालीस घंटे ही काम करना है। अब सवाल यहाँ पर यह उठता है कि कर्नाटक और तमिलनाडु, इन दोनों सरकारों के द्वारा यह जो बदलाव किया गया है वह क्यों किया गया है? वह इसलिए बदलाव किया गया है ताकि भारत ग्लोबल चेन का एक हिस्सा बन सके और उस ग्लोबल चेन का हिस्सा बनने में इन राज्यों को भी लाभ मिल सके। अब इसका उदाहरण देखिए, जैसे कर्नाटक की अगर हम बात करते हैं तो कर्नाटक एप्पल का जो ताइवान का वेंडर है फॉक्सकॉन, उसको अपनी ओर अट्रैक्ट करने के लिए, आकर्षित करने के लिए, उसके निवेश को बढ़ाने के लिए उसने यह संशोधन किया। और तमिलनाडु की अगर हम बात करें तो तमिलनाडु इलेक्ट्रिक व्हीकल और सोलर एनर्जी से जुड़ी हुई जो ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उसको अपनी ओर आकर्षित करना चाहती है या उसके निवेश को तमिलनाडु में और ज़्यादा बढ़ाना चाहती है। अब जो मैन्युफैक्चरर हैं उस मैन्युफैक्चरर को इससे क्या लाभ होगा, उस लाभ को जरा हम देखते हैं। सबसे बड़ा लाभ ये होगा कि अगर मान लें चौबीस घंटे अगर काम होता है किसी भी फैक्ट्री में और आठ घंटे की अगर एक अवधि होती है मजदूरों की तो तीन शिफ्ट होंगे। लेकिन अगर बारह घंटे की शिफ्ट होती है तो इसका मतलब है कि शिफ्ट की संख्या कितनी हो गई, दो हो गई। तो जो शिफ्ट ट्रांजिशन होता है और उसमें जो समय लगते हैं वो समय पहले की तुलना में क्या होगा, बच जाएगा। और इससे क्या होगा कि एक प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी। उसी दौरान अगर हम काम की बात करें और उसमें अगर ब्रेक लेने की बात करें तो ब्रेक की भी क्या हो जाएगी, उसकी भी फ्रीक्वेंसी काफ़ी कम हो जाएगी। तो यह कंपनी की प्रोडक्टिविटी को क्या करेगा, वो उसे बढ़ाएगा। साथ ही साथ अगर हम कुछ कंपनी की बात करें, चाहे इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें और केमिकल सेक्टर्स की बात करें जो कि ऑलरेडी पहले से ही बेटर रेगुलेटेड हैं, वहाँ पर भी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी। हालांकि बाद में हम ये देखेंगे कि इलेक्ट्रॉनिक्स ये जो सेक्टर है इसमें अगर बारह घंटे की अवधि रहती है तो उसके क्या नुकसान हो सकते हैं, उसकी चर्चा हम यहाँ पर बाद में करेंगे।
साथ ही साथ यहाँ पर एक बात ये कही जा रही है कि आप बड़ी फैक्ट्रियों को इसके अंतर्गत तो ला सकते हैं, लेकिन उन फैक्ट्रियों का क्या होगा जो छोटी फैक्ट्रियां हैं, और अगर छोटी फैक्ट्रियों में इस नियम को लागू किया जाता है तो क्या उसके दुष्परिणाम सामने नहीं आ सकते हैं। वहाँ पर ये बात कही जा रही है कि वहाँ जो काम करने वाले मजदूर हैं वो हो सकता है कि वहाँ काम ना करें और उसको वो छोड़ दें, क्योंकि उनकी वहाँ पर पारिश्रमिक कम होती है, ऐसा विशेषज्ञ कहते हैं। साथ ही साथ अगर हम आगे बात करें तो इससे मजदूरों को क्या फ़ायदा होगा, तो एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि ये जो संशोधन किया गया है फैक्ट्रीज एक्ट 1948 में, उसके अंतर्गत एक फ़ायदा हो सकता है माइग्रेंट वर्कर्स को। और माइग्रेंट वर्कर्स में जो टैलेंटेड माइग्रेंट्स हैं, जो कि प्रतिभा संपन्न अगर जो प्रवासी मजदूर हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा काम मिलने की संभावना होगी। साथ ही साथ अब देखिए क्या नई स्थिति हो रही है उनके लिए कि उनको अब 7 दिन में से 4 दिन किसी फैक्ट्री में काम करना है, तो अब उसके पास अतिरिक्त 3 दिन मिलते हैं मजदूरों को और वो दूसरी जगह जॉब कर सकते हैं। इससे उनको फ़ायदा ये होगा कि उनके पहले की तुलना में उनकी कमाई में बढ़ोतरी हो सकती है, कई गुना ज़्यादा जंप हो सकता है। लेकिन एक अंदेशा है, अंदेशा ये है कि 12 घंटे का अगर इतना बड़ा अगर समय होगा काम करने का, तो उसमें उन पर स्ट्रेस पड़ सकता है, उन पर एक दबाव पड़ सकता है। जो मैंने पहले भी बात की थी कि इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर वाली चीज़ों में, तो वहाँ अगर हम इसके साथ जोड़ कर देखें, वहाँ यह भी बात कही जा रही है कि जो इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर होते हैं वहाँ पर एक श्रमिक को काफ़ी कंसंट्रेशन के साथ काम करना पड़ता है और 12 घंटे की अगर अवधि में अगर आप किसी भी इस तरह के जहाँ पर की तकनीकी कुशलता होती है वहाँ पर अगर श्रमिक काम करते हैं तो हो सकता है कि जो प्रोडक्टिविटी है वो घट जाए। साथ ही साथ जो इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट है या इलेक्ट्रॉनिक उत्पाद है उनमें जो एक गुणवत्ता होनी चाहिए उस गुणवत्ता में भी क्या होगी, उसमें कमी आ जाएगी। साथ ही साथ ये बात कही जा रही है कि अगर 12 घंटे की अवधि होती है तो उसमें कंपनी जो है वो क्या करेगी कि उसके ब्रेक की जो टाइमिंग होती है उस पर वो कंसीडर कर सकती है। एक अगला प्रश्न यहाँ पर ये होता है कि 12 घंटे की या जो अवधि बनाई गई है प्रतिदिन के हिसाब से काम करने के लिए श्रमिकों के लिए, वो महिलाओं पर क्या असर डालेगा। कुल मिलाकर एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि ये हो सकता है कि महिलाएं इस नए जो ढांचा है उसमें वो फिट ना बैठें। मतलब फिट ना बैठने का मतलब यहाँ पर यह है कि जो हमारी सोसाइटी के नॉर्म्स है उस सोसाइटी के नॉर्म्स के हिसाब से महिलाएं 12 घंटे तो काम करने की अवधि हो गई, उसमें अगर हम उनके आने जाने के भी समय को काउंट करें तो ये टोटल 14 घंटे हो जा रहे हैं। तो 14 घंटे घर से बाहर रहकर महिलाओं के काम करने की अनुमति उनको शायद घर वाले ना दें। उसी तरीके से क्योंकि महिलाओं पर दोनों तरीके के प्रेशर होते हैं, घर का भी प्रेशर होगा और साथ ही साथ जहां पर काम कर रहे हैं उन प्रतिष्ठान का भी प्रेशर होगा, तो एक अतिरिक्त बोझ बढ़ता है 12 घंटे का। साथ ही साथ ये भी बात देखी गई है कि जो कोविड नाइन्टीन ये जो पेंडेमिक रहा है, उस पेंडेमिक के बाद अगर महिला श्रम बल की हम बात करें तो उसमें गिरावट देखी गई है। और नए कानून के हिसाब से जो संशोधन किया गया फैक्ट्रीज एक्ट 1948 में, तो अभी क्या है कि फैक्ट्रीज टीयर 2 और टीयर 3 शहरों में जो श्रमिकों को, खासकर महिला श्रमिकों को जो ये हायर कर रहे थे, हो सकता है कि उस कार्य में बाधा उत्पन्न हो। अब यहाँ पर यह है कि इन सारी चीज़ों के बीच में हमें चीन से क्या सीखने की ज़रूरत है। अब चीन का जिक्र यहाँ पर ये चीन का जिक्र यहाँ पर इसलिए आया है क्योंकि चीन का एक अपना ही मॉडल रहा है, जिस मॉडल का नाम है 996। ये जो 996 का मॉडल है चाइना का, इसका मतलब यहाँ पर यह है कि सुबह 9 बजे से रात के 9 बजे तक काम करना होगा और फिर वो भी 6 के 6 दिन, तो टोटल कितने हो गए, 72 घंटे। और जो चीन आज मैन्युफैक्चरिंग हब बना हुआ है उसका सबसे बड़ा कारण है उसका 996 का वर्क कल्चर। जैक मा, आपने नाम सुना होगा, जैक मा खुद ये कहते हैं कि 996 वर्क कल्चर उनकी कंपनी के लिए एक आशीर्वाद के रूप में रहा और चाइना को उसने एक मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में रखा है। तो इसलिए चाइना की बात यहाँ पर की जा रही है कि कहीं ना कहीं ये जो labour law हैं वो चाइना के 996 वर्क कल्चर से प्रभावित हुआ है और हम भारत को एक मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने के लिए चाइना की नीतियों का हम अनुसरण करते हैं। लेकिन जिस चाइना में 996 की पॉलिसी चली है उसी पॉलिसी को 2021 में कोर्ट के आदेश पर या वहाँ के नेतृत्व के आदेश पर 996 की पॉलिसी में ढील दी गई। अब सवाल यहाँ पर यह उठता है कि यह सही है कि भारत को ग्लोबल सप्लाई चेन का हिस्सा बनाना है। इसके लिए जरूरी है कि जो हमारे पुराने श्रमिक कानून हैं उन श्रमिक कानूनों में संशोधन हो और संशोधन का स्वरूप ऐसा हो जो बाहर की कंपनियों को जो भारत में निवेश करना चाहती है उनको आकर्षित करे। लेकिन यहाँ पर यह बात भी ध्यान देने की है कि जो लाभ है, जो उत्पादन करने के बाद लाभ अर्जित करने की बात होती है, जीडीपी को बढ़ाने की बात होती है और दूसरी तरफ श्रमिकों के जो कल्याण की बात होती है, उन दोनों को बराबर तवज्जो देने की यहाँ पर जरूरत है। इसके साथ ही इस वीडियो को हम ये समाप्त करते हैं। फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.